नमस्कार जी, बित्तमंत्री, श्रीमती निर्मला सितारमान जी, रिजर्बाइंके गवणर, श्री शक्तिकांदास जी, कार्कमे उपस्तित, अन्य सभी महानुभाव, देवी और सज्जनों, कुरोना के इस चुनवती पुन कालखन में देश के वित्तमंत्रालाई ने, आर्बियाई और अन्य वित्तिय संस्थाओं ने, बहुत प्रसंचनिय काम किया है, अम्रित महोत्सव का ये कालखन, 21 सदी का, ये महत्वपुन दशक, देश के विकास के लिए, बहुत महत्वर रखता है, ऐसे में, आर्बियाई की भी भूमी का, बहुत बड़ी हैं, बहुत महत्वपुन हैं, मुझे पुरा विश्वास है, कि टीम आर्बियाई, देश की अपेक्षाओं पर खर्रा उत्रेगी हैं, साथियों, बीते छे साथ वर्सों से केंद्र सरकार सामान्य मानवी उसके हीतों को सरवोच्य प्रात्विक्ता देते हुए काम कर रही हैं, एक रेगुलेटर के तौर पर आर्बियाई अन्य वित्तिय संस्ताओं के साथ लगातार संबाद बनाए रखता है, मुझे खुशी है कि आर्बियाई ने भी सामान्य मानवी की सुविधा बढ़ाने के लिए, सामान्य नागरिक को ध्यान में रखते हुए, लगातार अनेक कदम उठाए हैं और उसमें आज एक और कदम जोड़ा है, आज जिन दो योजनाओं को लाउंच किया गया है, उनसे देश में निवेश के दाइरे का विस्तार होगा, और केपिटल मार्केट्स को एक्सेस करना निवेशकों के लिए अधीक आसान अधीक सुरश्षित बनेगा, रिटेल डारेक्ट स्कीम में देश के छोटे निवेशकों को गवर्मेंट सिक्यूरिटीज में इन्वेस्टमेंट का सरल और सुरख्षित माध्यम मिल गया है, इसी प्रकार इंटीग्रेटेड अमबर्जमेंट लोगपाल स्कीम के बैंकिंग सेक्टर में, वन नेशन, वन एमबर्जमेंट ये सिस्टिम ने आज साकार रूप लिया है, इससे बैंक कस्टमर्स की हर सिकायत, हर समस्या का समाधान, समय पर बीना परेशानी को हो सकेगा, और मेरा इस पर्ष्टमत है, कि लोगतंत्र की सक्से बड़ी ताकत, आप ग्रिवन्स रिडरेशल सिस्टिम में कितने मजबूत हैं, कितने सम्मेधन सिल हैं, कितने प्रोएक्टिव हैं, वही तो लोगतंत्र की सबसे बड़ी कसोटी हैं, साथियों, अर्थ बवस्ता में सभी की भागीदारी को प्रमोट करनी की जो भावना है, उसको रिटेल डायरेक्ट स्किम नई उंचाई देने वाली हैं, देश के विकास में गवर्मेंट सिकुरिटी मार्केट की एहम भूमिका से आम तोर पर लोग परिचीत हैं, विशेश रूप से आज जब देश अपने फिजिकल और डिजिटल इंफ्रासेक्टर को आदूनिक बनाने में जुटा है, अभूत पुर्व इंवेस्टमेंट कर रहा है, तब छोटे से छोटे निवेशक का प्रयास और सहयोग, भागीदारी बहुत काम आने वाले हैं, अभी तक गवर्मेंट सेकुरिटी मार्केट में, हमारे मद्यमबर्ग, हमारे कर्मचारिया, हमारे छोटे व्यापारी, सीनियर सिटीजन्स, यानि जिनकी छोटी सेमिंग है, उनको सिकुरिटी में निवेश के लिए बैंक इंशुरंस या मिच्यूल फंड्स जैसे इन डायरेक्ट रास्ते अपनाने पड़ते थे, अब उन्हें सुरक्षित निवेश का एक और बहतरिन विकल्प मिल रहा है, अब देश के एक बहुत बड़े वर्ग को गवर्मेंट सिकुरिटीज में, देश की संपदा के निर्मान में, सीधा निवेश करने में और आसानी होगी है, ये भी आप जानते हैं कि भारत में सभी गवर्मेंट सिकुरिटीज में, गेरेंटेड सेटलमेंट का प्रावधान होता है, ऐसे में छोटे निवेशकों को सुरक्षा का एक आस्वासन मिलता है, यानि छोटे निवेशक को सुरक्षित निवेशक पर अच्छे रिटर्न का भरोसा मिलेगा, और सरकार को इंफ्रस्टर के विकास के लिए देश के सामान्य मानवी की आशा आकांख्षाओं के अनुरूप नया भारत बनाने के लिए जो जो व्यवस्थाएं विक्सित करनी चाहिए इसके लिए जरूरी संसाधन मिलेंगे, और यही तो आत्म निर्भर भारत के निर्माण के लिए नागरीक और सरकार की सामोहिक शक्ती, सामोहिक प्रयास है, साथियों, आम तोर पर फाइनास की बातें जरा टेकनिकल हो जाती हैं, सामान्य मानवी हेडलाइन पढ़कर के छोड़ देता है, और इसलिए सामान्य मानवी को बहतर तरीके से इन बातों को समझना और उनको समझाना, मैं समझता हूँ जाज समय की मांग है, क्योंकि फाइनांसल इंक्लूजिन की बात हम जब करते हैं, तब इस देश के आखरी व्यक्ति को भी इस प्रोसेस का हिस्सा हम बनाना चाहते हैं. आप एक्सपर्स इन सारी बातों से भली भाती परीचित हैं, लेकिन देश के सामाने जन के लिए भी ये जानना उनकी बहुत मदद करेगा, जैसे उन्हें पता होता चाहिए कि इस योजना के तहट फंड मैनेजर्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधा रिटेल डायरेक गिल्ट आर्डीजी एकाउंट खोला जा सकता है, ये एकाउंट भी ओनलाइन खोला जा सकता है और सिकुरिटी की खरीद फरोग भी ओनलाइन के संबव है, सेलरी वालों या फिर पैंशनर्स के लिए गर बैठे बैठे सुरक्षित निवेश का ये बहुत बड़ा विकल्प है, इसके लिए कहीं भी आने जाने की जरुरत नहीं है, फोन और इंटरनेट से ही आप मोबाइल फोन पर इंटरनेट कनेक्टिविटी आपका काम हो जाएगा, ये आर्डीजी एकाउंट निवेशक के सेविंग एकाउंट से भी लिंक होगा, जिससे सेल परचेज आउटोमेटिक खरीत भरो का जो काम है आउटोमेटिक संभव हो सकेगा, अब कलपना कर सकते हैं, लोगों को इससे कितनी आसानी होगी, साथियों, फाइनांचल इंक्लूजन और इज़ अप एक्सेस, जितने जरूरी है, इस आफ इन्वेस्टमेंट और बैंकिंग सिस्टम पर सामान ने जन का भरोसा भी, सामान ने जन के लिए सुविधा भी, सामान ने जन के लिए सरलता भी, उतना ही आवशक है, एक मजबूत बैंकिंग सिस्टम मजबूत होती अर्थवबस्ता के लिए बहुत जरूरी है, 2014 के पहले, कुछ सालों में देश के बैंकिंग सिस्टम को जीस प्रकार से नुक्सान पहुँचाया गया था, आज हर किसी को पता है कि कैसी स्थितियां पैदा हो गई थी, क्या कुछ नहीं हुआ था, बीते साथ सालों में एन पीएज को पारदर्शिता के साथ रेकगनाईज किया गया, रिजॉलूशन और रीकवरी पर ध्यान दिया गया, पब्लिक सेक्टर के बैंकों को रीकेपिटिलाइज किया गया, फाइनेंचियल सिस्टिम और पब्लिक सेक्टर बैंकों में एक के बाद एक रिफॉर्म्स किये गए, जो विल्फुल डिफॉल्टर्स पहले सिस्टिम से खिलवार करते थे, अब उनके लिए मार्केट से फंड जुटाने का रास्ता बंद कर दिया गया है, पब्लिक सेक्टर बैंकों से जुड़ी गवर्नेंस में सुधार हो, डिसिजन मेकिंग, ट्रांस्पर पोस्टिंग से जुड़ी आजादी हो, छोटे बैंकों को मर्ज कर बड़े बैंकों का निर्मार हो, या फिर नेशनल एसेट रीकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेट की स्थाफना हो, इन सभी कदमों में आज बैंकिंग सेक्टर में नया विश्वास, नई उर्जा लौट रही है, साथियों बैंकिंग सेक्टर को और मजबूत करने के लिए को अपरेटिव बैंकों को भी आर्बी आई के दायरे में लाया गया, इससे इन बैंकों की गवननेंस में भी सुधार आ रहा है और जो लाखो डिपोजिटर्स हैं, उनके भीतर भी इस सिस्टिम के प्रती विश्वास बजबूत हो रहा है, बीते कुछ समय में डिपोजिटर्स के हीतों को देखते हुए ही अनेक फैस ले दिये गए हैं, वन नेशन, वन अमबर्जमन सिस्टिम इस से डिपोजिटर्स को और इन्वेस्टर्स के कमिट्मेंट को बल मिला है, आज जो योजना लॉंच हुई है, इस से बैंक, एन्वी एपसीज और पी पेड इंस्टुमेंट में 44 करोड लॉन अकाउंट और 220 करोड डिपोजिट अकाउंट इसके जो धारक है, उन धारकों को सीधी राहत मिलेगी है। अब RBI के द्वारा, रेगूलेटेड सभी संस्ताओं के लिए, खाता धारकों की सिकायतों को दर्ज करने, ट्रैक करने और मोनिटर करने का एक ही प्लेट्फॉर्म होगा। यानि शिकायत निवारन के लिए, खाता धारकों अब एक और आसान विकल्प मिला है। जैसे कि अगर किसी का बैंक अकाउंट लखनों में हो और वो दिल्ली में काम कर रहा हो, तो पहले होता ये था कि उसको लखनों के अमबर्जमन को ही शिकायत करनी पड़ती थी। लिकिन अब उसे भारत में कहीं से भी अपनी शिकायत दर्ज करने की सुविधा मिल गई है। इससे बैंक और जांच करने वाली एजन्सियों के बीच कम से कम समय में बहतर तालमेल सुष्णिस्चित हो सकेगा। जितनी जल्दी एक्षन होगा, फ्रॉड से निकाली गई रकम की रिकवरी की संभावनाएं उतने ही अधिक होगी। ऐसे कदमों से डिजिटल पनेट्रेशन और कस्ट्रमर इंक्लूजिवनेस का दाइरा भी बड़े विश्वास के साथ बढ़ेगा। कस्ट्रमर का भरोसा और बढ़ेगा। साथियों, बीते सालों में देश के बैंकिंग सेक्टर में, फाइनांचिल सेक्टर में, इंक्लूजिन से लेकर टेक्नॉलोजिकल इंटिग्रेशन और दूसरे रिफॉर्म्स किये हैं। उनकी ताकत हमने कोवीड के इस मुश्किल समय में देखी हैं और उसके कारण सामान ये मानवी सेवा करने का एक संतोस भी प्यादा होता है। सरकार जो बड़े बड़े फैसले ले रही थी, उसका प्रभाव बढ़ाने में RBI के फैसलों ने भी बहुत बड़ी मदद की हैं। और मैं RBI गवरनार और उनकी पूरी टीम को सारवजिनी ग्रूप से इस संकट काल में जिस प्रकारते हैं उन्होंने चीजों को हिम्मत पुर्वक निर्ने किये हैं, इसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं, पूरी टीम का अभिनंदन करता हूं। सरकार द्वारा जिस क्रेडिट गारेंटी स्कीम की गोष्णा की गई थी, उसके तहट लगबग 2,90,000 करोर रुपिये से अधिक का लोन स्विक्रत किया जा चुका है। इसकी मदद से सवा करोर से अधिक लाभार्थियों ने अपना उद्यम और मजबूत किया है। इसमें से अधिकतर MSM इज हैं, हमारे मद्यम्बर के छोटे उद्यम ही हैं। साथियों, कोवीड काल में ही सरकार द्वारा छोटे किसानों को, किसान क्रेडिट कार देने के लिए विशेश मुहिम चलाई गई। जिससे डाई करोड से अधिक किसानों को के सिसी कार्ट्स भी मिले और लगवग पोने तीन लाग करोड का क्रशी रूनगियू ने मिल गया। पी-म स्वानिधी से करीब 26 लाख, 26 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को जो ठेला चलाते हैं, सब्जी बेचते हैं, ऐसे 26 लाख लोगों को रण मिल चुका है। और आप कलपना कर सकते हैं, कोविड का इस अंकट काल के बाद 26 लाख से जादा हमारे स्ट्रीट वेंडर्स को इतनी बड़ी मदद मिल जाए, कितना बड़ा उनके लिए संबल हो गया। इस योजना से उन्हें बैंकिंग सिस्टम से भी जोड दिया है। ऐसे अनेक इंटरवेंशन ने गाव और शहरों में आर्तिक गतिविजियों को फिर से सुरू करने में बहुत महत्वपुण भूमी का निवाई है। साथियों, छे साथ पहले तक भारत में बैंकिंग, पैंशन, इंशॉमन्स ये सब कूछ एक एक्सलूजिव क्लब जैसा हुआ करता था। देश का सामान्य नागरिक, गरीब परिवार, किसान, छोटे व्यापारी, कारोबारी, महिलाए, दलीद, बंचीद, पिछडे, इन सब के लिए ये सब सुविधाएं बहुत दूर थी। जिन लोगों पर इन सुविधाओं को गरीब तक पहुँचाने की जिम्मेदारी थी, उन्होंने भी इस पर कभी ध्यान नहीं दिया। बलकि बडलाव ना हो, कोई परिवर्तन ना हैं, गरीब तक जाने के रास्तों को बंद करने के लिए जो कुछ भी तरक दे सकते हैं। भाती भाती के बहाने यही एक परंपरा हो गई थी, और क्या कुछ कहा नहीं जाता था, खुले आम बेशर्मी के साथ कहा जाता था, अरे बैंक की ब्रांच नहीं है, स्टाफ नहीं है, इंटरनेट नहीं है, लोगों में जाग रुकता नहीं है, न जाने कैसे कैसे तरक दिय जाते थे अन्प्रोड़क्टिव सेविंग्स और इन्फॉर्मल लेंडिंग इससे सामन्य नागरिक की स्थिती भी खराब हो रही थी और देश के विकास में उसकी भागीदारी भी नक के बराबर थी पेंशन और वीमा का तो यही माना जाता था कि यह सब सम्रुद्ध परिवारों के भागे में ही है लेकिन आज स्थिती बदल रही है आज फाइनांसल इंक्लूजिन ही नहीं बैंकिंग और फाइनांसल सेक्टर में इस ओफ एक्सेस भारत की पहचान बन रही है आज अलग-अलग पेंशन योजनाओं के तहट समात का हर व्यक्ति साट वर्ष की आयू के बाद मिलने वाली पेंशन के सुविदा से जूड़ सक्मा है पी-एम जीवन जोती बीमा योजना और पी-एम सुरक्षा बीमा योजना के तहट लगभग 38 करोड देश्वाजी 38 करोड कंट्रिमेंट दो-दो लाख उर्पे की बीमा सुरक्षा से जुड़े हुए देश के करीब-करीब हर गाउं में पांच किलो मिटर के दायरे में बैंक ब्रांच या बैंकिंग कोर्स्पोंडन्स की सुविदा पहुँच रही है पूरे देश में आज लगभग साड़े आठ लाग बैंकिंग टच पॉइंट्स जो देश के हर नागरी की बैंकिंग सिस्टिम तक पहुँच बढ़ा रहे हैं जन धन योजना के तहट 42 करोड 42 करोड से अधिक जीरो बैलेंस बैंक एकाउंट्स खोले गए जिसमें आज गरीब के हजारों करोड रुपे जमा है मुद्रा योजना से महिलाओं, दलीत, पिछडे, आदिवासियों में व्यापारियों, कारोवारियों की एक नई पीडी सामने आई है और स्वनिधी योजना से रेडी, ठेला, फेरी चलाने वाले भी इंस्ट्रिटूशनल लेंडिंग से जुड़ पाएं हैं साथियों, लास्ट माइल फाइनांसल इंस्ट्रूशन से जब डिजिटल एंपरवन्ट जुड़ गया, तो उसने देश के लोगों को एक नई ताकत दी है 31 करोर चे अधिक रूपे कार्ड, करीब 50 अलाग पॉस एंपॉस मशिन्स ने आज देश के कौने कौरे में डिजिटल ट्रांजेक्शन को संभो बनाया है UPI ने तो बहुत ही कम समय में डिजिटल ट्रांजेक्शन के मामले में भारत को दुनिया का अग्रणी देश बना दिया है सिर्फ साथ सालों में भारत ने डिजिटल ट्रांजेक्शन के मामले में 19 गुना की छलांग लगाई है, 19 टाइम आज 24 गंटे, सातों दिवस और 12 महिने देश में कभी भी कही भी हमारा बैंकिन सिस्टेम चालू रहता है इसका लाब भी हमने करोना के इसकाल में देखा है साथियों, RBI का एक संबेदन सिल रेगुलेटर होना और बदलती हुई परिस्टितियों के लिए खुद को तयार रखना देश की एक बहुत बड़ी ताकत है आज कल आप देख रहे हैं कि फिंटेक फिंटेक जसे खेत्र में हमारे भारतिय स्टार्ट अप्स कैसे ग्लोबल चेंपियन बन रहे हैं इस खेत्र में टेक्नलोजी तेजी से बदल रही है हमारे देश के युवाओं ने भारत को इनोवेशन्स का ग्लोबल पावर हाउस बना दिया है ऐसे में यह जरूरी है कि हमारे रेगुलेटिंग सिस्टिम्स इन बढ़लाओं के प्रती जांगरू करहें और फाइनांशल सिस्टिम्स को विश्वस तरिये बनाएं और उसको बनाए रखने के लिए शूटेबल इको सिस्टिम्स का निर्मान करें उसे ससक्त करें साथियों हमें देश की देश के नागरीकों की आवश्यक्ताओं को केंद्र में रखना ही होगा निवे शकों के भरोसे को निरंतर मजबूत करते रहना होगा मुझे पूरा विश्वास है कि एक संबेदन सिल और इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली डेस्टिनेशन के रूप में भारत की नहीं पहचान को RBI निरंतर ससक्त करता रहा है और मुझे विश्वास है ससक्त करता रहेगा एक बार फिर इन बड़े रिफार्म्स के लिए मैं आप सब को सभी स्टेक होल्डर्स को इनिशेटिव लाने वाले सब को टेक्नोलोजी की एक सलांग लगाने के लिए आप सब को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं बहुत बहुत धन्वाद